नमस्कार मैं हूँ आपका एस्टो चाचा आचारी भूशन कोशल और मेरे साथ देख रहे हैं आप एस्टो तक बहुत-बहुत स्वागत है आपका आज हम एक नया विशे लेकर के आए हैं क्योंकि सुरू हो रहा है हिंदी पंचांग का नया साल तो नया साल आपको बहुत-ब बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- त्रिठी याद रखिये 6 अप्रेल शनीवार से नया विक्रम संबत 2076 शुरू हो रहा है अभी 2075 चल रहा है खल खटम हो जाएगा 2075 पुराना साल खटम हो जाएगा और नया साल शुरू हो जाएगा नया पंचांग लागू हो जाएगा तो इस नए साल में क्या होने वाला है, क्या आपको लाब मिलने वाला है, क्या क्या थोड़ा सा उपाया भी खर ने चाहिए क्या क्या कर ना चाहिए यह मैं आपको बताने जारू तो पहले तो इस नए साल का नाम है परीधावी, क्या नाम है? परीधावी समवत, दो हजार शीयत्तर इसके राजा शनी है और मंत्री सूर्य है, हो गया ना कमाल उलट फेर ग्रहों का शनी जो पुत्र है वो तो राजा बन गया और जो पिता है सूर्य वो मंत्री बन गया उसके अधीन आ गया सारा उलट फेर हो गया ग्रहों का और जब ग्रहों का उलट फेर होता है आपके जीवन में भी परिवर्थान आता है, उलट फेर होता है तो यह जो सम्वत है यहाँ क्या क्या करेगा और इसका मतलब क्या है और क्या आपको लाब मिलेगा इस पर चर्चाह करें पहला पहला दिन पर्तिवदा तीठी 6 अपरेल शनी वार से सम्वत शुरू है इसलिए शनी इसका राजा है अब शनी जब राजा होता है, तो क्या क्या होता है, किन की चीजों से आपको साफधान रहना है, नए समवत परिधावी में, दो हजार शीयटर में, शनी, आपके खर्चे बहुत बढ़ा सकता है, साफधान रहनी की जरूरत है, लडाई जगड़े मुकदमे करवा सकता है, आपधानी ब्रत्नी है, जूट बिल्कुल नहीं बोलना है, क्योंकि शनी न्याय के देवता भी है, आप जूट बोले और गए, आपने बाइमानी की और आप गए, आपको ये पूरा साल इमानदारी, सच बोलके, सच्चे रास्ते पर गुजरना है, जो व्यक्ति गलत करेग शनी उसका बदला लेके उसको डुबा देवा, अन्याय नहीं कर सकते, आप गरीबों का पैसा हक नहीं मार सकते, किसी का हक नहीं मार सकते, आप महिलाओं पर अत्याचार नहीं कर सकते, आप किसी भी छोटे गरीब इंसान पर अत्याचार नहीं कर सकते, लाचार मजबूर इ सबसे पहले पहले दिन आप पूजा पाठ अवश्य करें शनीदेव की पूजा पाठ करें घर में भी पूजा पाठ कर सकते हैं और इस नए साल में क्या क्या करना है। प्रिम चीज है काली उड़त की दाल और चावल के खिछडी बना करके अचार के साथ डान करें, नारियल का डान करें, मंदीर में नफे पढूर्णग घरल का डान करें पंडीजी को, पंडीजी को धोती का डान करें पंडी से अशिरवाद ले और किसी भी इलाचार गरीब व्यक्ति को भोजन कराए भोजन कराके और उसके बाद उनका अशिरवाद ले दूआ ले उसकी यह आपको करना पड़ेगा तब जाकर के साल में कोई संकट आपके उपर नहीं आएगा सब कुछ अच्छा होना शुरू हो जाएगा तो ये तो बात हो गई अब जब नया साल शुरू होता है तो और कौन से तेवार आते हैं साथ में माहराष्ट गुजरात का गुड़ी पड़वा जी गुड़ी पड़वा भी 6 अपरेल शनिवार को है तो गुड़ी पड़वा की भी आपको बहुत-बहुत बदाईयों करनात्य और तामिलाड़ों वगरे में उगाड़ी मनाई जाती है उसकी भी बहुत-बहुत बाद हो आपको तो पूरे देश में छे तारिक को एक नया वातावरन होता है अब जब आपके गुरी पड़वा के तेवारा पना रहें तो उ भी नया साल समवत शुरू होता है मराथी कलंडर के अनुसार नया साल का पहला दीन होता है उस दिन क्या-क्या करना थी उस दिन आपको शनिवार को है तो आपको उस दिन हल्वा बनाया जाता है और बना करके आज-पास के महलो रिष्टदार में हल्वा माटा जाता है इसके अलावा उस दिन आपको नीम की पत्तियां खानी पड़ती हैं, मिश्री खाना पड़ता है, है ना, और सुबा तेल लगाकर असनान किया जाता है, तो गुरी पड़वा की भी आपको बहुत बधाई हो, नया साल आपका भी बहुत अच्छा जाए, आपको भी उपाई करने हैं जैसे हिंदी का नया साल कलेंडर का शुरू हुआ है, अब भी उपाई कर सकते हैं, और उगारी का भी उपाई वैसे ही कर सकते हैं, लेकिन अब नया साल शुरू हो रहा है, तो और भी बहुत सारी चीज़े होती हैं, वो ये होती हैं, कि आप नय नय वस्त्रों को खरीद सकत गर में कुछ नया काम कर सकते हैं आप नई गारी नया मकान ले सकते हैं अब्राइश्यो मुरत होता है क्योंकि उसी दिन से पहला चैत्र नव्रात्र शुरू होता है बल वैं दुर्गा माता कीज़े तो माता दुरगा चैत्र नवरात्र में पदार रही है मा करेंगी सबका कल्यान तो चैती नवरात्र के भी आपको बहुत बहुत बधाई हो तो और इस बार जो है माता आ रही है आपके जीवन में बहुत बड़ी सफलता लेकर के नौट इन तक नवरात्री मनाई जाएगी और नौवे टीन होगी आपके विजय का पर्व राम नौमी जी तो 6 अपरेल से सारे सिलसिले पर्व तेवहार के शुरू होते हैं नवरात्रों की जो लोग वरत रखना चाहते हैं मादेवी की पूजा पाट करना चाहते हैं जो घट अस्थापना करना चाहते हैं घट स्थापन करने का मूरज صुबह 6 ज में 10-11 के बीच में है जो मात जुरुगा के अखंड जोट की स्थापना करना चाहते हैं वो कर सकते हैं दज करते हैं लो कर सकते हैं तो चेटी नवरात्र जो है 15 तारिक तक चलेगी नावराम नौमी आएगी उसके बाद तो नाम नौमी का टेवहार विजय का टेवहार है और आपकी सारी मुश्किलों समस्याओं पर आपको विजय पराप्त होगी तो इसलिए 6 अपरेल से तैयारी कर लिजे नवरात्र की और आप उसके लिए मैं पहले से एडवांस में बता रहा हूं आपको सारी बाते बता दिये नवरात्र में माता के लिए एक माता की मूर्तिया फोटो एक कलश एक कपड़ा और आपके लिए और चोकी वगरा खड़ी लीजिए है ना कलश पे इंटिजाम कीजिए क्या कलश में जल गंगा जल अंदर पांसुपारी ऊपर से याम का पल्लव ऊपर से लाल कपड़ा लपेट कर नारियल रखना है उसके अस्थापना करनी है अखंड जोत जला और खेत्री बीजना है तो वह भी बीज सकते हैं जैसे नवरात्रों में करते हैं वो शार्दिये नवरात्र होते हैं जो हम अक्टूबर सेप्टमबर अक्टूबर में मनाते हैं वो शार्दिये नवरात्र होते हैं और यह जो नवरात्र हैं यह चैटी नवरात्र होते हैं य आप नया साल का नया नवरातह। 6 अप्रैल से शरू होगा, तो आप उन नवरातनी शरू कर सकते हैं । मात्त dhurgha जो है अन्याय का नाश करने लिए कुए शनी वार से होड़ी, शनी न्याय की देवता हैं। इसलिए अन्याय का नाश करने के लिए हो रही हैं। आपके दुश्मन, आपके विरोधी, सब शान्ट होके बैठ जाएंगे अगर आपने नवरात्रों की पूजा करें, और माता को लॉंग की माला खास चड़ाएंगें, तो इस तरह से 6 अपरेल से आपको एक नया जीवन आपका शुरू होने वाला है, ग्रहे आपके बदलने व हाली है, आप इनको अगर कर लेंगे, तो आपके जीवन में सपलता ही सपलता मिलेगी, पूरा साल आपका बहुत ही शुब होगा, इसलिए आपको नया साल की फिर से एक बार बढ़ाई, नमस्कार, मुझे जायत दे, नमस्कार.